तो दोस्तों आज हम लोग एक और चैप्टर कंप्लीट करेंगे जिसमें हम लोग bridge layout and bridge equipment और ब्रिज वॉच कीपिंग, ये सभी क्वेश्चन इसमें आज हम लोग कंप्लीट करेंगे, ठीक है। तो चलिए हम लोग दोस्तों कंप्लीट करते हैं। दोस्तों क्वेश्चन शुरू करने से पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि जो मेरा दूसरा चैनल है उसका नाम है Ansari Gs Academy, ठीक है, Ansari Gs Academy, उस चैनल को भी आप लोग फटाफट सब्सक्राइब कर लीजिएगा क्योंकि वहाँ पर आपको मैथ, साइंस, इंग्लिश, रीजनिंग भी मिलते रहेगा। और डिफेंस से related Indian air force, Indian navy, merchant navy और Indian coast guard, Indian railway का क्वेश्चन पेपर प्रैक्टिस सेट आपको करवाया जाता रहेगा। तो चलिए दोस्तों हम लोग शुरू करते हैं। नंबर एक क्वेश्चन पूछा है दोस्तों कि I S P S stand for, यानी I S P S का पूरा नाम क्या होता है, यानी I S P S का आपको बताना है कि फुल फॉर्म क्या होता है। तो I S P S का फुल फॉर्म होता है international ship and port facility security code, ठीक है, international ship port facility security code. ये जो international ship port facility security code है वो एक प्रकार का सिक्योरिटी कोड है जो आपको पोर्ट में जाने से रोकता है, यानी बाहरी पर्सन अगर कोई पोर्ट में आएगा तो उसको I P I S P S का सामना करना पड़ता है, वो सिक्योरिटी चेकिंग करता है, उसके बाद ही आपको एंट्री मिलता है। तो दोस्तों आपको ये पूरा बोलना पड़ेगा, international ship and port facility security code, ठीक है। अब आ जाते हैं नंबर दो में। नंबर दो क्वेश्चन पूछा गया है, एक combination of ladder is combination of dash. कह रहा है कि जो कॉम्बिनेशन जो कॉम्बिनेशन लेडर होता है, लेडर का मतलब होता है दोस्तों सीढ़ी, ठीक है। ये जो कॉम्बिनेशन लेडर होता है वो किस किस का कॉम्बिनेशन होता है, कॉम्बिनेशन लेडर को किस किस का कॉम्बिनेशन कहेंगे, यानी कौन कौन सा लेडर मिलकर कॉम्बिनेशन लेडर बनाता है। तो एक एकोमोडेशन लेडर होता है और दूसरा जो होता है पायलट लेडर। तो पायलट लेडर और एकोमोडेशन लेडर यानी गैंगवे, एकोमोडेशन लेडर को एड, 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 जो आपका एकोमोडेशन लेडर होता है उसको गैंगवे भी बोलते हैं। तो गैंगवे और एकोमोडेशन लेडर अगर जो मिल जाएगा तो उसको बोलेंगे कॉम्बिनेशन लेडर, ठीक है। नंबर तीन, in the forecastle all cargo ship should have be bell. बोल रहा है कि जो फॉक्सल डेक होता है, फॉक्सल कार्गो में सबसे आगे क्या होता है, तो बेल यानी घंटी वहां पर लगी होती है, ठीक है। नंबर चार, inclinometer is an instrument which display the list of sea. देखिए लिस्ट ऑफ भी सी होगा और हिल ऑफ भी शिप होगा। देखिए इंक्लिनोमीटर क्या होता है ना, इंक्लिनोमीटर ऐसा एक इंस्ट्रूमेंट लगा होता है, ठीक है। और ये शिप है, अगर शिप इधर जाएगी तो ये जो होता है ना, ये इधर थोड़ा झुक जाता है, तो बताता है कितना डिग्री लिस्ट हुई है और कितना डिग्री हिल हुई है, ठीक है। तो लिस्ट और हिल का मतलब होता है कि जहाज़ का दाएं बाएं झुक जाना। जैसे मान लीजिए कि जहाज़ जेटी पर गई, तो जेटी पर जाने के बाद मान लीजिए कि जहाज़ थोड़ा उधर झुक गई तो उसको भी लिस्ट कहेंगे, इधर भी झुक गई तो उसको भी लिस्ट कहेंगे, ठीक है। और हिल, लिस्ट का मतलब होता है इंटरनल फोर्स, फोर्स से झुक जाना, और हिल का मतलब होता है इंटर एक्सटर्नल फोर्स से झुक जाना। यानी समझिए कि जहाज़ का बाएं या स्टारबोर्ड या पोर्ट साइड झुक जाना ही क्या कहलाता है, आपका लिस्ट और हील कहलाता है। तो दोस्तों वो कैसे पता चलेगा कि जहाज़ कितना झुकी हुई है, कितना दाएं या बाएं झुकी हुई है, तो उसके लिए एक इंक्लिनोमीटर होता है, उसी से हम लोग देख लेते हैं कि जहाज़ कितना झुकी है और कितना आगे। तो चलिए दोस्तों मैं आपको इंक्लिनोमीटर का फ़ोटो दिखा देता हूँ, ठीक है। सबसे पहले मैं आपको दिखाता हूँ इंक्लिनोमीटर का फिगर, ठीक है। इन इनक्ली इंक्लिनोमीटर, ठीक है। देखिए दोस्तों जो इंक्लिनोमीटर होता है उसका मैं आपको फोटो दिखाता हूँ। देखिए यही होता है इंक्लिनोमीटर, इंक्लिनोमीटर ऑन शिप। देखिए दोस्तों ऐसा ही जहाज़ में लगा रहता है, देख रहे हैं, ऐसा ही टोटल ऐसा ही जहाज़ में लगा रहता है, ठीक है। ये देखिए ये आपको जैसा कि आपको दिखाई दे रहा है ना, ये जहाज़ उधर झुकेगी तो उधर ये ऑटोमेटिक चला जाता है, तो समझ में आ जाता है कि जहाज़ इतना डिग्री पोर्ट है या इतना डिग्री स्टारबोर्ड साइड है, ठीक है। तो ये इंक्लिनोमीटर होता है, हर एक जहाज़ में ये इंक्लिनोमीटर का रहना ज़रूरी है, इंक्लिनोमीटर लगा ही होता है, ठीक है। तो दोस्तों मैंने आपको इंक्लिनोमीटर के बारे में बता दिया। तो चलिए अब हम लोग इंक्लिनोमीटर के बाद हम समझ गए। चलिए अब हम लोग अगला अपना क्वेश्चन कंप्लीट करते हैं, ठीक है। उसके बाद दोस्तों नंबर पाँच क्वेश्चन पूछा गया, when vessel are is sight of one another three short blast means. बोल रहा है कि अगर जहाज जा रही है, ठीक है, और जहाज सेलिंग पर जाते जाते तीन गो शॉर्ट ब्लास्ट मारती है। शॉर्ट ब्लास्ट का जो टाइमिंग होता है एक सेकेंड का होता है, भौं भौं भौं, तो समझिए कि शॉर्ट ब्लास्ट यानी तीन बार ऐसे भौं भौं भौं, अगर तीन बार शॉर्ट ब्लास्ट मारती है तो इसका मतलब होता है I am coming stern on the engine, मैं तुम्हारे पीछे से क्या कर रहा हूँ, आ रहा हूँ। यानी एक जहाज यहाँ पर है, एक जहाज पीछे से आ रही है, तो क्या करेगी, तीन बार शॉर्ट ब्लास्ट मारेगी। यानी शॉर्ट ब्लास्ट का मतलब होता है कि आपको सीटी मारेगी, हॉर्न। नंबर छः, एज पर ISPS। तो दोस्तों ISPS का फुल फॉर्म मैंने आपको बता दिया है, international port and international ship and port facility security code. I S as per ISPS regulation all ship staff should have be identity card. यानी ISPS बताया है कि हर एक शिप स्टाफ के पास आइडेंटिटी कार्ड होना चाहिए। तो इसीलिए तो हम लोग अपना SID card बनवा के रखे हैं, SID card. Number seven, the responsible officer report to the master when the pilot board by means of a walkie talkie. देखिए कहने का मतलब हुआ कि जब रिस्पॉन्सिबल ऑफिसर को ही ड्यूटी ऑफिसर बोलते हैं, यानी जो ऑफिसर उस टाइम या तो सेकंड ऑफिसर होगा या तो थर्ड ऑफिसर होगा या तो चीफ ऑफिसर होगा, जो ऑफिसर ड्यूटी में होगा वो कैप्टन को कैसे इन्फॉर्म करेगा, मास्टर को कैसे इन्फॉर्म करेगा कि पायलट जहाज पर आ गया है, तो वॉकी टॉकी के द्वारा, फ्लैशिंग लाइट के द्वारा करेगा नहीं, टॉर्च के द्वारा कटेगा नहीं, सीटी थोड़ी बजाएगा, वो वॉकी टॉकी से बोल दे देगा कि captain sir pilot on the board, ठीक है।
तो चलिए अब हम लोग आ जाते हैं नेक्स्ट पर। Number eight, when on a long voyage, जब लॉन्ग वॉयज होता है यानी जब लॉन्ग माने जब दूर दूर तक जहाज जाती है ज़्यादा टाइम तक, the ship gyro compass heading should be compared with the magnetic compass at least. बोल रहा है कि जब लॉन्ग वॉयज होता है तब जायरो कंपास, जायरो कंपास जो होता है वह इलेक्ट्रिक से चलता है और जो मैग्नेटिक कंपास होता है वह इलेक्ट्रिक से नहीं चलता है। तो हमेशा उसको क्या करना चाहिए, तो वंस ए वॉच, हमेशा एक बार उसको देखते रहना चाहिए दोनों को ही। Number नौ, clear view screen. Clear view screen क्या है, तो improve the visibility in the rain. देखिए क्लियर व्यू स्क्रीन, स्क्रीन क्या है आप समझिए, मैं आपको समझा रहा हूँ। देखिए जैसे आप लोग गाड़ी देखे हैं, गाड़ी, गाड़ी का शीशा पर इस तरह लगा रहता है ना कि जो इस तरह इस तरह इस तरह इस तरह शीशा को पोंछता रहता है। तो जहाज़ में भी क्या होता है कि जहाज़ में भी ब्रिज में जितने भी होते हैं वहाँ पर इस तरह गोल गोल लगा रहता है और वहाँ पर इसको पोंछने वाला लगा रहता है, उसी को बोलते हैं क्या, तो उसी को बोलते हैं clear view screen. Improve the visibility of a rain, rain को हटाता है यानी उसके वाटर को। Number ten, Aldis lamp can be use for the signals of the Morse code. जो एल्डिस लैम्प होता है ना, एल्डिस जो लैम्प होता है ना, एक प्रकार का टॉर्च है, वो क्या करता है तो मोर्स कोड यानी उसके द्वारा मान लीजिए कि हमारा जहाज़ का सब सिस्टम फेल हो गया है, तो वही हम जो होता है हम लोग का एल्डिस लैम्प उसी को मारेंगे तो समझिए कि बहुत दूर दूर तक उससे रोशनी जाती है, तो उससे हम लोग सिग्नल भेज सकते हैं कि क्या कहने वाला। तो मोर्स कोड वो सब ऑफिसर जानते हैं, हम लोग रेटिंग नहीं जानते। Number one one, the the radar is use for steer the ship. जो रडार होता है, रडार का यूज़ क्या होता है, देखिए दोस्तों ये, ये रेडार नहीं है, ये रडार का मतलब वो होता है कि जो बताता है कि कितना एरिया में कौन सा चीज़ चीज़ है। और ये जो रडार है वो रडार क्या करता है, शिप का डायरेक्शन चेंज करता है, ठीक है, यानी ये स्टेयरिंग करने में यूज़ होता है। Number one two, the spreader is a pilot ladder are fixes in the interval of the every. देखिए जो ए, जो आपका जो स्प्रेडर होता है, जो पायलट लेडर होता है, पायलट लेडर में एक इस प्रकार का स्प्रेडर लगाया जाता है। क्यों? क्योंकि ये और इस तरह छोटे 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 बहुत सारे रहते हैं, लेकिन बीच में एक बड़ा सा रहता है। बड़ा सा इसलिए स्प्रेडर, इसका नाम होता है स्प्रेडर, ये बड़ा सा इसलिए लगाया जाता है ताकि जब जहाज से ये टच करे तो सीढ़ी इधर उधर या लेडर इधर उधर ना हिले। तो बोल रहा है कि भाई कितने स्टेप के बाद है, एक दो तीन तीन, कितने स्टेप के बाद एक स्प्रेडर लगाना जरूरी है, तो आठ स्टेप के बाद आठ को छोटका छोटका सीढ़ी लगाएंगे, उसके बाद नौवा ये लगाना ही पड़ेगा, ठीक है, तो एवरी एट स्टेप, ठीक है दोस्तों। Number one three, Aneroid barometer show the atmospheric pressure in the milli bar. जो एंड्रॉयड बैरोमीटर होता है ना, बैरोमीटर क्या है, तो बैरोमीटर एक प्रकार का दोस्तों इंस्ट्रूमेंट है और इसका यूज़ क्या होता है, तो दोस्तों बैरोमीटर का यूज़ होता है कि ये, ये एटमॉस्फेरिक प्रेशर को बताता है कि कितना एटमॉस्फेरिक प्रेशर है। तो अभी वो एटमॉस्फेरिक 1018 इसी तरह होता है 1038, ऐसा ही कुछ होता नहीं, 1018 ये क्या होता है, तो मिली बार होता है normal atmospheric pressure. One four, the compass card has be thirty two point. जो ये कंपास होता है ना, कंपास जो डायरेक्शन हम लोग को बताता है, तो कंपास में टोटल कितने पॉइंट होते हैं, तो दोस्तों कंपास में को टोटल बत्तीस पॉइंट होते हैं, ठीक है। जैसे north south, north by east, north north east, north by east, जितना जो होता है ना वो पूरा जो इतना डायरेक्शन होता है ना वो बत्तीस ठो होता है। अब आ जाते हैं वन फाइव पर, V H F channel use for the distress is channel sixteen. याद रखिएगा दोस्तों जो वी एच एफ होता है ना, वी एच एफ में जैसे हम लोग बात करते हैं तो वी एच एफ में हर एक टाइप का जितना आप फ्रीक्वेंसी सेट कर दीजिएगा उतना फ्रीक्वेंसी पर काम करेगा, लेकिन हमेशा वी एच एफ सोलह जो सिक्सटीन होता है ना वो इमरजेंसी होता है। आप किसी भी को भी सोलह पर बात करेंगे ना तो समझिए कि वो इमरजेंसी कॉलिंग कर रहा है, ठीक है। इमरजेंसी के लिए चैनल सिक्सटीन का यूज किया जाता है। Number one six, before manually launching a life raft you must make fast painter to the strong point. अगर हम लाइफ राफ्ट को मैनुअली लॉन्चिंग करते हैं, जो लाइफ राफ्ट होता है दोस्तों, मैं आपको लाइफ राफ्ट दिखा देता हूं कि लाइफ राफ्ट होता कैसा है, ठीक है, तब आपको समझ में आ जाएगा। तो चलिए दोस्तों मैं आपको पहले लाइफ राफ्ट का फोटो दिखा देता हूं। आई थिंक सभी ने देखा ही होगा अपने इंस्टीट्यूट में। देखिए दोस्तों ये लाइफ राफ्ट होता है। लाइफ राफ्ट होता है तो उसको मैनुअली लॉन्चिंग करते समय जो पेंटर लाइन होता है, यानी ये जो लाइन होता है, ये पेंटर लाइन, यहाँ पर जो लाइन लगा है ना, इसको स्ट्रांगली स्ट्रेस करके रखना पड़ता है, यानी इसको आपको बांध के रखना पड़ता है। अगर आप इसको बांध कर नहीं रखेंगे तो दिक्कत हो जाएगी, ठीक है। तो उसको make fast painter of a strong point. Number one seven सत्रह पर चलते हैं। As per I S P S code highest level security of three. देखिए जहाज पर तीन सिक्योरिटी कोड लगाया जाता है। सिक्रेटरी कोड जो होता है, सिक्योरिटी कोड वो तीन लगाया जाता है। नॉर्मल रहेगा तो सिक्योरिटी कोड वन रहेगा। अगर मान लीजिए इसमें क्या होगा तो इसमें सभी आदमी आएंगे जाएंगे जहाज पर, कोई दिक्कत नहीं होगा। नंबर दो अगर सिक्योरिटी लेवल नंबर दो लग जाएगा तो इसमें थोड़ा टाइट हो जाएगा। इसका मतलब होगा कि जो भी जहाज़ पर आदमी आएगा उसका पूरा तलाशी लिया जाएगा, आईडी फाईडी सब चेक किया जाएगा। और नंबर तीन अगर सिक्योरिटी कोड लग गया जहाज़ पर तो इसका मतलब हुआ कि ना तो जहाज़ का आदमी बाहर जाएगा ना बाहर का आदमी जहाज़ पर आएगा, कुछ आना ही जाना नहीं है, ठीक है। तो उसको बोलते हैं सिक्योरिटी नंबर थ्री। तो ये बहुत ही हाई लेवल का होता है, तो सबसे हार्डली होता है नंबर थ्री।
अब आ जाते हैं नंबर वन एट पर। A power driven vessel under way when the alternating course to the starboard shall sound one the ship vessel one shot blast. कहने का मतलब है कि अगर एक जहाज अंडर वाटर यानी अंडर वे का मतलब होता है कि एक जहाज पानी में जा रही है और वो क्या कर रही है कि आपके स्टार बोर्ड साइड से होकर जा रही है, आपको क्रॉस कर रही है, तो पीछे होगी तो तीन शॉट ब्लास्ट मारेगी, लेकिन अगर आपको आपके स्टार बोर्ड साइड से अगर वो जहाज क्रॉस कर रही है तो वन शॉट ब्लास्ट मारेगी भों। तो इसका मतलब कि आपके स्टार बोर्ड साइड से वो क्या कर रही है, क्रॉस कर रही है। तो इसका आंसर हो जाएगा one shot blast. Number one six पर वन नाइन पर आ जाते हैं। While on the gangway, while का मतलब भी होता है what, what on the gangway watch in the port you must. अगर आप गैंगवे वॉच कर रहे हैं, यानी गैंगवे मतलब क्या होता है, देखिए मैं आपको बताता हूँ बाबू। देखो गैंगवे का मतलब होता है ना कि वो सीढ़ी जिससे पोर्ट का आदमी जहाज पर आएगा और जहाज का आदमी पोर्ट पर जाएगा, ठीक है, तो उसको बोलते हैं गैंग वे, ठीक है। ये एक सीढ़ी का नाम है, ठीक है। देखो गैंगवे का हम तुमको इमेज दिखाते हैं बाबू। देखो ये दिखाई दे रहा है, यही तो बाबू गैंगवे है। देखो ये गैंगवे दिखाई दे रहा है, यही गैंगवे है। इस जब जेटी पर जहाज चली जाएगी तो ये लग जाएगा। तो कहने का मतलब है कि इससे जहाज का आदमी पोर्ट पर जाएगा और पोर्ट का आदमी जहाज पर आएगा। तो इस पर वॉच भी लगा होता है, यहाँ पर आदमी खड़ा रहता है कि कोई दूसरा आदमी हमारे जहाज पर ना आ जाए, क्योंकि जहाज पर बहुत सामान रहता है करोड़ों करोड़ों का। तो बोल रहा है कि जब गैंगवे वॉच होगा तो आपको क्या क्या करना पड़ेगा, ठीक है। तो दोस्तों ध्यान से आप समझिए कि हम लोग को क्या क्या चेक करना पड़ेगा। Check the identity of those those coming on the board. जो आदमी जहाज पर आ रहा है उसका आइडेंटिटी कार्ड हम चेक करेंगे, तो बिल्कुल चेक करेंगे। Number B, check if the ship is properly alongside. हम ये भी चेक करेंगे कि हमारा जहाज प्रॉपर जटी में सटा रहना चाहिए, जटी से थोड़ा भी हटेगा तो आदमी चढ़ेगा तो नीचे गिर जाएगा। नंबर दो, मेंटेन द गैंगवे रजिस्टर. वहाँ पर एक रजिस्टर भी होता है जिसमें एंट्री किया जाता है कि कौन आदमी कब आया और उसका नाम क्या है और वो कब बाहर गया। तो ऑल ऑफ दी एबव, यानी हम लोग सब चेक करेंगे। ईपर्ब, ईपर्ब का मतलब होता है emergency, emergency plan, emergency radio breathing operator, इसी तरह होता है, ठीक है। तो ये क्या है, ठीक है, हम लोग पूछेंगे ये है क्या, ठीक है। तो देखिए ये कम्युनिकेशन के लिए यूज होता है। When the switch on will the transmit the position and identity of the vessel. हाँ देखिए बाबू, इसका मेरे को फुल नंबर याद आएगा, emergency plotting identification radio beacon, ठीक है। ये इपार्ब होता है। ये क्या होता है ना कि बाबू मान लीजिए ये लाइफ राफ्ट में होता है, लाइफ बोर्ड में भी होता है। जैसे मान लीजिए कि हम लोग का अबंडन शिप हो गया, यानी हम लोग की जहाज़ डूब गई, हम लोग लाइफ बोर्ड और लाइफ राफ्ट में सवार हैं। तो अब हम लोग कॉन्टेक्ट कैसे करेंगे, तो इपार्ब जैसे ही हम लोग ऑन करेंगे ना तो ये सिग्नल भेजना शुरू कर देगा, ठीक है। ऑटोमेटिक सिग्नल भेजना शुरू कर देगा कि यहाँ पर हम लोग हैं। और जैसे ही किसी को पता चलेगा कि हाँ इपार्ब से सिग्नल आ रहा है, तो जो वेसल उसके आसपास होंगे वो हम लोग को लेने के लिए आ जाएंगे। तो emergency plotting identification radio beacon. चलिए मैं आपको दिखा देता हूँ कि इपार्ब होता कैसे है, तब आप लोगों को दोस्तों समझ में आ जाएगा कि हाँ इपार्ब कैसा होता है, ठीक है। इपार्ब देखिए बाबू, ऐसा ही इपार्ब होता है। ये क्या करता है कि देखिए यहाँ पर देखिए सबसे अच्छा इस वीडियो में दिखाया है, ठीक है। ये, ये जो है ना देखिए सबसे अच्छा इस इमेज में दिखाया है। देखो ये रेस्क्यू अलर्ट सैटेलाइट है और ये देखिए हम लोग जहाज में से नीचे आ गए हैं और इपार्ब को हम लोग ऑन कर दिए। जैसे ही इपार्ब ऑन करेंगे तो जीपीएस इसको ट्रैक करेगा और ट्रैक करके तुरंत इसको क्या करेगा, रेस्क्यू सेंटर में भेजेगा। रेस्क्यू सेंटर इसको यहाँ पर भेजेगा और ये हेलीकॉप्टर से हम लोग का फ्रिक्वेंसी मालूम कर लेगा कि कितना डिग्री फ्रिक्वेंसी पर है और तुरंत आके हम लोग को क्या कर लेगा, सब बचा लेगा। तो यही हम लोग का क्या हो गया बाबू, तो यही हम लोग का इपार्ब हो गया, ठीक है। इपार्ब यही हम लोग का, ठीक है। तो इपार्ब का बाबू हम लोग थोड़ा फुल फॉर्म भी देख लेते हैं। EPIRB full form emergency position indicating radio beacon. याद रखिएगा दोस्तों, ये बहुत बार एग्जाम में भी पूछता है, ठीक है। Emergency position indicating radio beacon, beacon ही बोलते हैं इसको, ठीक है। तो चलिए अब हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं दोस्तों। Number four eight two one, ARPA. ARPA क्या है, तो आरपा ये है ना बाबू, ये रेडियो है, ठीक है। ARPA stand for the radar plotting dist. इसका फुल फॉर्म होता है automatic radio plot positioning aid, automatic radio positioning aid. ये रडार क्या है, तो प्लॉटिंग एड्स है, ठीक है। ये रडार है, एक प्रकार का रडार है जो सबसे ज़्यादा यूज होता है जहाज पर। क्वेश्चन ये भी पूछता है कि सबसे ज़्यादा रडार यूज होने वाला जहाज पर रडार का नाम बताओ, तो ARPA, automatic radio positioning aid. अब आ जाते हैं दोस्तों टू टू पर। Ship chronometer give the time of GMT, ठीक है। जो शिप होता है वो हमेशा ग्रीनविच मेन टाइम बताता है। जहाज पर जो क्रोनोमीटर होता है, जो घड़ी होता है, वो हमेशा जीएमटी टाइम ही बताता है।
Navtex is an instrument with the broadcasting of the navigational warning. ये नेविगेशनल वार्निंग बताता है कि हम लोग को कैसे नेविगेशन करना है, ठीक है, Navtex. Number two four, echo sounder on the ship recorded the depth from the keel and the sea bed. जो इको साउंडर होता है, जैसे ये जहाज हो गया दोस्तों, देखिए ये जहाज हो गया, ठीक है, ये जहाज हो गया, ठीक है, जहाज का ये लेयर हो गया, इस लेयर को बोलते हैं, सबसे नीचे वाले लेयर को बोलते हैं कील। क्या बोलते हैं दोस्तों? कील। यहाँ पर एक सोनार लगा होता है, ठीक है, और ये हो गया समुद्र, ठीक है। तो जो इको साउंडर होता है ना, इको साउंडर ब्रिज में इक्विपमेंट होता है, वो इसको सेंसर करता है और यहाँ से एक तरंग जाती है और फिर सी बेड से टकरा कर वापस आती है। तो ये तरंग जाकर टकरा कर वापस आती है, तो ये डिस्टेंस बताता है कि जहाज का पानी से, माने पानी की गहराई कितनी है, तो यानी keel to the sea bed, ये किल से सी बेड की डिस्टेंस बताता है, ठीक है, इसको बोलते हैं echo sounder. Number two five, a ship green side light is visible from the right ahead to to pointed above from the beam to the starboard side. ये जो ए बी होते हैं वो नेविगेशन करते हैं तो बताते हैं। Two six, parachute rocket pyrotechnic on the ship bridge display of the lighted flare. देखिए तो जहाज पर जो रॉकेट पैराशूट जो होता है वो कैसा होता है, तो लाइटेड फ्लेयर यानी बहुत ही लाइट वाला होता है। Number two seven, ship is steering north east by the compass, south east should be on her starboard beam. बोल रहा है कि अगर आप शिप का स्टेयरिंग कर रहे हैं और शिप के स्टेयरिंग व्हील से आपको नॉर्थ ईस्ट में है, ठीक है, नॉर्थ ईस्ट से आपको किधर जाना है बाबू, तो आपको जाना है साउथ ईस्ट में। तो आप क्या करेंगे, तो स्टेयरिंग को किधर घुमाएंगे, तो इधर स्टारबोर्ड साइड में घुमाएंगे, यानी दाहिने साइड में घुमाएंगे। G M D S S walkie talkie, यानी G M D S S का फुल फॉर्म पूछ रहा है, तो global maritime distress search and safety, global maritime distress and search of safety इसका फुल फॉर्म होता है, ठीक है। अब आ जाते हैं दोस्तों, हम पढ़ते हैं टू नाइन में। दोस्तों आप लोग से मैं ये भी बोल देना चाहता हूँ कि जो लड़के अपना ऑनलाइन क्लासेस कर रहे हैं, अगर कुछ उनको समझ में नहीं आ रहा है तो मैंने नोट्स बनाया है, एम ई के जी एस के का ओरल भी बने बनाया है, ऑनलाइन भी बनाया है और प्रैक्टिकल भी बनाया है। अगर वो चाहिए तो मैं आपको परचेस करवा दूंगा दोस्तों, वो पीडीएफ चार्जेबल है, ठीक है। अब आप लोग ये मत बोलिएगा कि अंसारी सर उसको फ्री में दे दीजिए, फ्री में नहीं है, वो चार्जेबल। अगर आपको चाहिए तो आप मेरे व्हाट्सएप पर कांटेक्ट कीजिए, पेमेंट कीजिए और पीडीएफ लीजिए। जो इंटरेस्टेड थे वही पीडीएफ लीजिए, अन्यथा मैं क्लास करवा रहा हूँ, आप क्लास से भी पढ़िए, डेफिनेटली आप पास कर जाइएगा। लेकिन पीडीएफ बोलिएगा कि मेरे को चाहिए तो वो आपको पे करना पड़ेगा, जोर ज़बरदस्ती नहीं है। आप क्लास अटेंड कीजिए, क्लास से भी पास हो जाइएगा, ठीक है। तो चलिए हम लोग शुरू करते हैं।
Number two nine, bridge man overboard smoke marker given orange smoke for. मान लीजिए कि एक आदमी है, ठीक है, वो जहाज पर से क्या हो गया तो नीचे गिर गया। तो जैसे ही जहाज पर से नीचे गिर गया, bridge man overboard smoke marker given orange smoke, जो इस, तो हम लोग क्या करेंगे कि जो लाइफ बॉय होती है जहाज में, देखिएगा इस तरह रबड़ के ट्यूब की तरफ होता है, उसमें एक स्मोक बाउंड होता है, उसको फेंकेंगे, जैसे ही उसको फेंकेंगे और पानी के कांटेक्ट में जैसे ही आएगा तो उसे स्मोक यानी लाल धुआं निकलना शुरू हो जाएगा। तो वो लाल धुआं कितने मिनट तक रहता है तो वो पंद्रह मिनट तक लगातार निकलता है। कहने का मतलब इसका यही था। Number three zero, course recorder display with the ship course. जो जहाज का होता है ना, आप बोलिएगा कि ये कोर्स क्या है, तो देखिए जहाज ऐसे चली, ऐसे चली, ऐसे चली, फिर ऐसे चली, फिर ऐसे चली, ऐसे चली, ऐसे चली, तो जहाज में एक कोर्स रिकॉर्डर लगा रहता है, वो हमेशा ये रिकॉर्ड कर रहा होता है कि जहाज किस रास्ते से कितना डिग्री लेटीट्यूड, कितना डिग्री लॉन्गिट्यूड होकर गई है, वो सब रिकॉर्ड करते रहता है। तो वो जहाज का रास्ता होता है उसी को क्या बोलते हैं, तो कोर्स बोलते हैं। तो वो शिप के कोर्स को क्या करता है, तो रिकॉर्ड करता है। Three one, the accommodation ladder should have be guard rail on the both side. कहने का मतलब है कि जो एकोमोडेशन लेडर होता है जिसको हम गैंगवे बोलते हैं, तो वो जो जहाज पर से जो जेटी में आदमी जाता है पोर्ट में, तो उसके दोनों तरफ क्या लगाया जाता है, तो दोनों तरफ गार्ड रेल यानी जाली लगा दी जाती है ताकि कोई आदमी फिसल के बाहर ना गिरे, दोनों साइड में, एक साइड में नहीं। Number thirty two, the normal duration of navigation watch is, है ये बहुत इंपॉर्टेंट है, कम से कम कितने घंटे का वॉच होना चाहिए। नॉर्मल वॉच तो हम लोग चार चार घंटे का वॉच करते हैं, चार घंटे का वॉच होता है, उसके बाद ड्यूटी चेंज होती रहती है, ठीक है। Number three three, the international calling channel of the V H F is, देखिए इसका क्या नाम है, international calling channel, international distress channels, international emergency channel और चैनल सिक्सटीन, यानी चैनल सिक्सटीन का ही नाम है इंटरनेशनल कॉलिंग चैनल, या इसको इंटरनेशनल इमरजेंसी चैनल बोलिए या इंटरनेशनल डिस्ट्रेस चैनल बोलिए। Number three four, an anemometer record, anemometer जो होता है ना वो क्या रिकॉर्ड करता है, तो वाइंड स्पीड, ये होता है इस तरह दोस्तों। और ये क्या करता है, एनी टाइम नाचते रहता है और क्या करता है कि वाइंड का डायरेक्शन भी बताता है और वाइंड का स्पीड भी बताता है कि कितना डिग्री से चल रहा है। तो चलिए दोस्तों हम आपको एनीमोमीटर दिखाते हैं ताकि आपका और क्लियर हो जाए, ठीक है। तो देखो दोस्तों मैं आपको एनीमोमीटर दिखाता हूँ, ठीक है। एनीमोमीटर कैसा होता है, एनीमोमीटर, ये एनीमोमीटर क्या करता है दोस्तों, जहाज में लगा होता है। देखो एनीमोमीटर, देखो देखो बाबू, ये देखो ये जहाज है ना, ये देखो ये ऐसा ही जहाज में लगा रहता है। देखो ये जहाज एनीमोमीटर इन शिप, जहाज के साथ दिखाएंगे तब बाबू आप लोगों को समझ में आएगा। देखिए ये देखो ये ये एनीमोमीटर डिस्प्ले है, ठीक है। ये ब्रिज में रहता है और ये मंकी आइलैंड यानी जहाज के सबसे ऊपर रहता है। वो नाचता है, ये नाचता है तो स्पीड बताता है और ये घूमता है तो डायरेक्शन बताता है। और यहाँ पर ये स्पीड बताता है और यहाँ पर ये डायरेक्शन बताता है कि किस डायरेक्शन से हवा आ रही है। देखो देखो आपको मैं दिखा रहा हूँ कि एनीमोमीटर इसमें कहाँ है। देखो ये सबसे ऊपर आपका एनीमोमीटर है, देखो इसमें लगा होगा। देखो ये एनीमोमीटर है, दिखाई दे रहा है आपका, ये एनीमोमीटर है। देखो एनीमोमीटर आपको दिखाई दे रहा है, एनीमोमीटर। देखो जहाज में बाबू ऐसा ही एनीमोमीटर लगा होता है, ठीक है। तो ये एनीमोमीटर है, ये ऐसा ही सेम सेम ऐसा ही एनीमोमीटर जहाज पर ये लगा रहता है, ठीक है। तो चलिए दोस्तों अब हम लोग एनीमोमीटर जान लिए, अब नेक्स्ट चैप्टर पर चलते हैं। ये सिर्फ इसमें देखो, इसमें विंड स्पीड दिया है तो विंड स्पीड भी मारेंगे और डायरेक्शन भी रहता है तो डायरेक्शन भी मारते हैं। The combination ladder is required if the height of the free board is more than nine metre. याद रखना ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। कॉम्बिनेशन लेडर हम कब यूज़ करेंगे, तो जब हमारा गैंगवे और जब जब आ, कोई पायलट आता है तो कॉम्बिनेशन लेडर उसको डायरेक्ट पायलट लेडर से लेंगे, लेकिन जब देखेंगे कि नहीं पायलट लेडर नौ मीटर से ज़्यादा हो रहा है तो अब कॉम्बिनेशन लेडर करना जरूरी होता है। तो नौ मीटर से ज़्यादा होगा तभी कॉम्बिनेशन लेडर लगाएंगे। Number three six, use of hydrostatics release unit attach to the life raft is release the life raft with the ship sinking. देखो ये जो क्या होता है इसको बोलते हैं H R U, hydrostatics release unit. ये एच आर यू एक छोटा सा गोल होता है, ये लाइफ राफ्ट के नीचे लगा दिया जाता है। जैसे ही जहाज डूब जाएगी और जहाज जैसे ही तीन मीटर नीचे जाएगी, ये ऑटोमेटिक पानी जैसे ही इस पर तीन मीटर का प्रेशर मारेगा, ये ऑटोमेटिक उसमें एक नाइफ होता है, नाइफ ये इसका जो पेंटर होता है, पेंटर का मतलब होता है रस्सी, रोप, लाइफ राफ्ट के रोप को काट देता है और ऑटोमेटिक जो लाइफ राफ्ट होता है वो ऑटोमेटिक खुल जाता है। तो बहुत लड़के ये भी क्वेश्चन पूछते हैं कि भाई अगर मान लो कि जहाज़ डूब गई और हम लोग फान गए तो फिर हम लोग सवार किस में होंगे, तो वो जो लाइफ राफ्ट होता है ना, जहाज़ डूबेगा तो वो ऑटोमेटिक लाइफ राफ्ट जहाज़ में से रिलीज हो जाता है, ठीक है। तो चलो मैं आपको एच आर यू दिखाता हूँ कि एच आर यू होता कैसा है। आप देखोगे एच आर यू तब आपको समझ में हो जाएगा कि एच आर यू है क्या। H R U in ship in life raft. चलो देखो देखो देखो, यही है एच आर यू, ठीक है। ये इसमें नाइफ लगा होता है, नाइफ ऑटोमेटिक उस रस्सी को काट देता है और जैसे ही रस्सी काटेगा, देखो यही लाइफ राफ्ट है, देखो ये यही एच आर यू यूनिट है। ये क्या करता है, इसमें जैसे ही ये पानी के अंदर गया तो ये देखो ये है ना, ये ऑटोमेटिक निकल के इस रस्सी को काट देगा। जैसे ही रस्सी कटेगा वैसे ही इसके साथ ऐसा सिस्टम लगा के रखा जाता है कि ऑटोमेटिक ये क्या कर देगा, इसको रिलीज कर देगा। देखो ये लाइफ राफ्ट है, इसके अंदर एच आर यू यानी हाइड्रोस्टेटिक रिलीज यूनिट लगा के रखा गया, ठीक है। तो एच आर यू मैंने आपको दिखा दिया दोस्तों। अब चलते हैं आगे क्वेश्चन पर, ठीक है। देखो बाबू वो रडार था, रडार का मतलब होता है कि ये रडार पानी के नीचे होता है, यानी जहाज का जो प्रोपेलर होता है उसके जस्ट बगल में होता है। तो ये क्या करता है, डायरेक्शन चेंज करता है। लेकिन ये देखो बाबू ये रडार है, ये रेडार है। रेडार क्या होता है ना, तो ये बाबू ये आपका पूरा ये एरिया तक बताता है कि कौन छोटा छोटा जहाज आपके पास आ रही है, ठीक है। तो दोनों का डिफरेंस समझ लेना। Radar transponder is taken on the life boat to indicate the position of distress craft. ये बताता है कि कौन सा क्राफ्ट यानी कौन सा जहाज कितना नॉटिकल माइल में है, कैसे आ रहा है। Ship is steering two eight degree, यानी शिप का जो स्टेयरिंग है वो 280 डिग्री पर शिप जा रही है बाई कंपास। हेलमेंस गेट्स, हेलमेंस का मतलब होता है जो शिप को चला रहा है। Gets an order to alter cross course to the four five by how many degree must be alter course to the starboard. तो देखो कहने का मतलब है कि वो बोल रहा है कि 200 इतना है, ठीक है, और बोल रहा है कि कितना वो कोर्स अल्टर करेगा ताकि वो कहाँ पहुँच जाए, तो 45 डिग्री कोर्स पर पहुँच जाए। तो कितना डिग्री कोर्स अल्टर करेगा आप ही देख के बताओ कि वो कितना डिग्री कोर्स अल्टर कर देगा कि वो 45 पर पहुँच जाए। सोचो फटाक से सोचो कि कौन नज़दीक पड़ेगा। देखो ये आपका कंपास हो गया, ठीक है, ये आपका हो गया 0 डिग्री और 300, चलो मैं आपको यहाँ पर समझाता हूँ, ठीक है। ये आपका कंपास हो गया, ये आपका हो गया 0 डिग्री और 360 डिग्री, ठीक है। यहाँ पर आपका ये हो गया 0 डिग्री और 300, एक कंपास हो गया, ये हो गया 0 डिग्री और 360 डिग्री, ठीक है। ये हो गया 90 डिग्री, ये हो गया 180 डिग्री, और ये आपका हो गया 270 डिग्री, ठीक है। और ये यहाँ पर है, ठीक है, यहाँ पर है, ठीक है, माने मान लो कि यहाँ पर ये 280 पर है और बोल रहा है 45 डिग्री हम लोग का यहाँ पर होगा। तो बोल रहा है कि और वो कितना डिग्री कैसे करे कि वो 45 डिग्री पर आ जाए, माने कहीं से भी आपको जाना है, आप इधर से भी जा सकते हो, आप इधर से भी जा सकते हो। तो आप ही समझो कि आप इधर से जाओगे तो कितना टाइम लगेगा और आप इधर से आओगे तो कितना आसानी से पहुंच जाओगे, ठीक है।
तो ध्यान से देखो, इधर 280 है तो 280 में से हम घटा देते हैं 360 में से हम बाबू क्या करते हैं 280 घटा देते हैं। हम लोग इधर से जाएंगे, यही सेकंड मेट के एग्जाम में पूछता है सब। जीरो सोलह में से गया आठ, यानी अस्सी आ गया। अब देखो हम यहाँ पर आए तो अस्सी तक आ गए, ध्यान से समझो, हम अस्सी आ गए, यानी कहने का मतलब है कि हम दो सौ अस्सी से जीरो पर आए तो कितना आ गए, अस्सी डिग्री आ गए। अब हम लोग को पैंतालीस डिग्री जाना तो इसमें हम लोग पैंतालीस ऐड कर देते हैं, तो आठ चार बारह यानी एक सौ पच्चीस डिग्री, यानी एक सौ पच्चीस डिग्री हम लोग को अल्टर करेंगे तो पैंतालीस डिग्री पर आराम से पहुंच जाएंगे। तो ये सब सेकेंड मेट के एग्जाम में पूछता है नेविगेशन के लिए, थर्ड ऑफिसर के एग्जाम में, तो ध्यान से आप लोग पढ़ना। The look out man, look out man का मतलब होता है कि जब जहाज पोर्ट एरिया में होता है तो रात के टाइम में एक लुक आउट मैन को भेजा जाता है, यानी एक एबी को भेजा जाता है। Should be report of the duty officer main mast navigation light is not working. ये क्या रिपोर्ट करेगा? Crew is throwing the food waste in the middle at the Arabian ship. वो क्या करेगा, जो लुक आउट मैन है वो ब्रिज में से जाकर खाना फेंकने लगेगा? नहीं फेंकेगा। Fish are coming close to the propeller, ये बताएगा कि पानी में जो मछली चल रही है वो प्रोपेलर के पास आ रही है, वो काहे के लिए देख पाएगा भाई? Propeller was not in the straight, वो पानी में ढूक के कैसे बता सकता है कि प्रोपेलर सीधा है कि नहीं है? तो main mast navigation light is not working, लेकिन वो ये देख के बता सकता है कि जो मेन मास्ट में नेविगेशन लाइट है वो वर्क नहीं कर रहा है। Number four zero, duties of a helmsman. देखो बाबू, हेल्समैन का मतलब क्या होता है? हेल्समैन का मतलब होता है कि जो स्टेयरिंग पर, माने जिसके हाथ में स्टेयरिंग है, जहाज का स्टेयरिंग है। अब या तो ड्यूटी ऑफिसर हो या ए बी हो या ओ एस हो। Duty of a helmsman, helmsman का ड्यूटी क्या होता है? Steering the ship when the required, maintain the look out when the required, watching the compass when on the heading, keep look out when the head steering, एकदम हेड स्टेयरिंग के पास लुक आउट करते रहेगा। Number four one, Aldis lamp can be use for singing Morse code. पहले ही मैंने बताया था कि एल्डिस लैम्प का यूज होता है मोर्स कोड को भेजना। Number four two, when the vessel are in the sight of one another one the short blast is I am alternating course from the starboard side. मैंने पहले ही बता दिया है, ये उल्टा क्वेश्चन पूछ दिया, बोल रहा है कि वन शॉर्ट ब्लास्ट मारेगा, इसका मतलब हुआ कि भाई हम आपके स्टारबोर्ड साइड से क्या कर रहे हैं, क्रॉस कर रहे हैं, आप लोग रेडी हो जाओ, ठीक है। अब आ जाते हैं दोस्तों नंबर फोर्टी थ्री पर, a power driven vessel underway stop and making no in the fog well sound to prolong blast. Prolong blast का मतलब होता है लॉन्ग ब्लास्ट। लॉन्ग ब्लास्ट कितना पर मारा जाता है? तो सात से दस सेकंड के बीच में मारा जाता है। एक मारेगा भौं, फिर गिनेगा एक दो तीन चार पाँच छः सात, फिर मारेगा भौं। इसका मतलब हुआ कि भाई हमारा जो शिप है वो स्टॉप है।
Number four four, line throwing operator is provide for the board of sending the messenger line. देखो हम लोग हेविंग लाइन को क्या करते हैं दोस्तों, हाथ से फेंकते हैं ना, लेकिन ये लाइन थ्रोइंग ऑपरेटर से एक ऐसा मशीन आ गया है कि हेविंग लाइन को अब हाथ से नहीं फेंकना है, इतना बड़ा बक्सा में होता है, इधर से बटन प्रेस करो फटाफट फटाफट लाइन अपने आप से निकल कर वहाँ पहुँच जाएगी जेटी में। Number four five, vessel is steering two four zero degree. एक जहाज है वो क्या कर रहा है तो 240 डिग्री के पर जा रहा है। Deviation of three degree west, variation is one degree west, what is the true course. अब देखो ये बहुत ही कॉम्प्लिकेटेड क्वेश्चन है, इसको ध्यान से तुम पढ़ोगे ना तभी तुमको समझ में आएगा। डिविएशन में क्या करते हैं बाबू, तो डिविएशन में ध्यान से देखो, डिविएशन में हम लोग क्या करते हैं तो डिविएशन का मतलब उल्टा होता है प्लस, और एविएशन का मतलब होता है माइनस। तो इसको पहले देखो, इसको क्या करेंगे, इसको इसमें से घटाएंगे तो दो आएगा, और फिर जितना कोर्स होता है ना उसको इसमें से घटा देते हैं, तो 240 में से दो घटा देंगे तो कितना हो जाएगा 238, ठीक है। अब आ जाते हैं five five four six, bearing on the starboard bow is opposite to bearing of port quarter. ये बियरिंग होता है यानी ये लाइन होती है। Number four seven, lubber line is a line make to indicate the ship head on the rim of the compass bow. Lubber line जब आपको कंपास में पढ़ाऊंगा तो उसमें बताऊंगा कि लबर लाइन क्या है। देखो लबर लाइन होता है क्या, जैसे देखो ये हुआ कंपास, जैसे आप लोग कभी सर्कस में जाओगे कभी मेला में तो ये चरखा वाला देखे हो, चरखा वाला में इस तरह एक लग जाता है और इसको पूरा घुमाता है घुमाता है, और जहाँ पर आगे चरखा रुक जाता है ना तो उसी का प्राइज मिलता है। तो ये जो जहाँ पर ये इंडिकेटर करता है ना इसी को बाबू लबर लाइन बोलते हैं, ठीक है। तो वही क्या करता है तो रिम का हेडिंग बताता है। Number fifty forty eight, look out duty is the, जो लुक आउट मेन होता है उसकी मेन ड्यूटी क्या होती है तो stay alert and report any ship और land object to the officer of watch keeping. वो क्या करता है, जो ऑफिसर ऑफ वॉच कीपिंग है उसको अलर्ट करता है, रिपोर्ट करता है जब कोई भी शिप <coughs> के पास आने का कोशिश करता है, ठीक है। तो चलो आज हम लोग ये सिर्फ लास्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। Four nine, a man overboard is indicating by the three long blast. देखो भों भों भों, अगर तीन थ्री लॉन्ग ब्लास्ट मार दिया ना तो इसका मतलब समझ जाओ कि कोई आदमी जहाज पर से पानी में गिर गया, तो फटाफट आदमी सब मिलकर उसको बचाने के लिए आ जाएंगे। तो दोस्तों वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा तो आज मैं यहीं तक छोड़ देता हूँ। नेक्स्ट इसका पार्ट टू कल ये मैं उस पर बना दूंगा। तो चलो दोस्तों वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर दो, और दोस्तों मेरा दूसरा चैनल है उसका नाम है Ansari GS Academy, तो उसको भी जाकर आप लोग सब्सक्राइब कर लो। तो thank you so much for watching this video.